पुश्कार दोस्तों आज मैं आपको चम्बा सहर के लक्षमी नारायन मंदिर जी के बारे में बताती हूँ जो कि हिमानचल प्रदेश के एक छोटे से शहर चम्बा में इस्तित हैं लेकिन यहों मंदिर बहुती विशाल और बहुती पुराना है हजारों साल पुराने इस मंदिर के दर्शन आज मैं आपको कराती हूँ जैस्री लक्षमी नारायन आईए दोस्तो जानते हैं लक्षमी नारायन के इतिहास के बारे में हिमानचल प्रदेश के चम्बा शहर में इस्तित लक्षमी नारायन के मंदिर में मंदिर के बारे में आईए आज हम जानते हैं जो कि चम्बा शहर का विशाल और हजारों साल पुराना मंदिर है दोस्तो आप अगर चंबाशायः आएंगे तो इस मंदिर में जरूर आईएगा। लक्षमी नारायड जी के दर्शन करके तठा उनका आसरवाद लेकर ही जाहिएगा। आए जानते हैं चंबाशायः के लक्षमी नारायड मंदिर के इतिहास के बारे में। किसका इतिहास कैसा रहा किसके द्वारा यह मंदिर बनवाया गया यह मंदिर कितने वर्ष पुराना है आईए जानते हैं बोलिए लक्षमी नात जी की जै शिखर सैली उत्तर से दक्षिन की और निर्मित है च्छे मंदिर क्रमसो, स्री लक्षमीनाज जी का स्री राधा कृष्ण जी स्री चंद्र गुप्त जी, स्री गौरी संकर जी, स्री यमकेश्वर जी, स्री लक्षमी मोदक जी हैं, प्रागण में अन्य छोटे-छोटे मंदिर भी है स्री नारायण जी का विशाल मंदिर, चंबा नगर के संस्तापक, राजा सैल वर्मन ने दस्वी सब्तापडी में बनवाई था आप देख सकते हैं दोस्तों यहां मंदिर दस्वी सब्ताब्दीमा बनाई गया था तो आप इस से अनुमान लगा सकते हैं कि यहां मंदिर कितने वड़ से पुराना है 16 सधी के राजा परताप सीह वर्मन के राज्यकाल में इनका पुनरद्वार किया गया राजा जीत सीहे की पत्तिनी विध्वारानी सार्दा द्वारा निर्मे स्री राधा कृष्ण का मंदिर है जो इस प्रागण में जो राधा कृष्ण का मंदिर है वह जीत सीहे की विध्वारानी द्वारा निर्मित किया गया वो अभी नया नया मंदिर जो की स्री लक्षमी नारायन मंदिर की अपेक्षा नया मंदिर है इस वर्ग की अपेक्षाक्रित नया वा नवीन मंदिर है कश्मीरी शैली में बनी संग मरमर की स्री लक्षमी नाज जी की प्रतिमा जिसे बैकुंट भी कहा जाता है जो यहाँ पर लक्ष्मिनाजी की प्रतिमा है उसे साखसा बैकुंड भी कहा जाता है गर्व ग्रहो के सामने मंड़ब में पत्थर का चौकवर चबुत्रा बना हुआ है जो यहां के दोस्तों जो यहां चबुत्रा बना है उसे चोखुंडी भी कहते हैं यहां एक पवित्र इस्थल और न्याय पीठ है जहां लोग अपने सामने भगवान लक्षमिनात जी को शाक्षी मान कर सत्य व्रत का पालन करते हैं और सत्य बोलने की सौगन दखाते हैं बोलि आज मैंने आपको बताया कि चंबा शहर में इस सत्य लक्षमिना रहाण जी के मंदिर के इतिहास के वारे में कि यहां मंदिर कौन से सद्युई में बनाया गया था इस मंदिर का इतिहास मैंने आपको बताया दोस्तो आपको यहाँ कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताईएगा दोस्तो और आप हिमानचल की सुंदरता की बारे में तो जानते ही है तो अगर आप चम्मा शहर आते हैं जो की डलहुजी होते हुए खजिया खजियार से चम्मा आएंगे तो यहाँ जरूर आएगा दोस्तो बहुती सुंदर और बहुती विशाल और बहुती पुराना मंदिर है लक्षमी नारार जी का यहों मंदिर बहुती पुराना है दोस्तो यहाँ दर्शन जरूर करिएगा आपको हिमानचल प्रदेश के चम्म शहर में इस्तित लक्ष्मी नाराण जी का मंदिर कैसा लगा मुझे जरूर बताईएगा दोस्तों ताकि मैं आपके लिए और ऐसे ही वीडियो लेके आऊं ऐसे ही अलग-अलग मंदिरों के बारे में आपको बताऊं तथा मैं खुद भी इनका ज्यान प्राफ्ट